जैसा कि आपको बताया था कि ये एरिया 21,470 तक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा, तो वो रहा। लगातार आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और यहाँ से आपने अच्छी खासा इस गिरावट को पुट के जरिए काफ़ी प्रॉफिट कमाया भी हो। और उसके बाद अगर हम आए midcapniftymid में, आपको बताया था 10,200 के ऊपर ब्रेकआउट और आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल 269 एग्जैक्टली वहीं हिट हो। तो इस तरह से आपने अच्छा खासा प्रॉफिट एंजॉय किया होगा। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया उसे जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि वहां पर जो सुबह सुबह कमेंट्री आती है वो इस वीडियो के साथ जोड़कर देखें तो आपकी अच्छी खासी नॉलेज मार्केट के लिए बढ़ जाएगी। अब आते हैं हम रुपये पर। तो रुपये में जिसने यहाँ से सेल किया है, मैंने बताया हुआ है कि ये सेलिंग एरिया है और ये स्टॉप लॉस का काम करेगा 83.3, तो वहाँ से आप अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं। यहाँ आए तो अपना प्रॉफिट फिर बुक कर लेना, फिर यहाँ से अपवर्ड मूवमेंट को प्ले कर सकते। तो लगे रहिए, कमाते रहिए ऐसी ही। अब आते हैं स्टॉक्स पर। तो स्टॉक्स में गेल काफ़ी अच्छा चार्ट पे, फिर से क्लियर कर दूं कि ये कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, बाय करो सेल करो आपकी मर्जी। मेरा काम है जो चार्ट पे स्ट्रॉन्ग हो स्टॉक वो आपके सामने लेकर आना। इस टाइम गेल का चार्ट स्ट्रॉन्ग लग रहा है क्योंकि इसने, ये तो मैं शुरू से ही रिकमेंड किया है, यहाँ पे चार्ट इसका अच्छा है। पहले तो यहाँ से ब्रेकआउट दिया इसने 132 से, उसके बाद फ्लैग बनाया, फिर ब्रेकआउट, फिर एक डिप आया, उसके बाद फिर से बाइंग आई है। तो ये एक अच्छा साइन होता है, तो इसकी आपको स्टडी करनी चाहिए। दूसरा है स्टॉक डीएलएफ। डीएलएफ लगातार मैंने जब मुझे लगता है ये, अ, यहाँ था 522, वहाँ से बताया था आपको कि इसका चार्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। देखिए लगातार इसने भी फ्लैग बनाया और लगातार हाई पे हाई बनाता रहा, फिर एक डिप आया, फिर से ऊपर उठा है, तो ये काफ़ी अच्छा चार्ट दिख रहा है। तो इसकी ज़रूर स्टडी कीजिए और अपने हिसाब से देखिए इसमें क्या करना। तो आइए अब हम आते हैं फिन निफ्टी पे कि फिन निफ्टी का चार्ट कैसा लग रहा है। देखिए फिन निफ्टी में जो सपोर्ट है, पहले भी इसने 21,000 के एरिया से ही सपोर्ट ली है। अब भी अगर कोई डिप आता है 20,980, 21,037, ये सपोर्ट का काम करना चाहिए ये एरिया। वो इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे 78, 144, 220, यहाँ पे क्या है 10 एम और 250 का एरिया, ठीक। और उसके बाद 350 और 417 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करते रहेंगे। बाकी ये सपोर्ट मैंने इसलिए लिखा है कि अगर बाय चांस कल गैप अप ओपनिंग होती है तो फिर 10 एम एक सपोर्ट का काम कर सकता है। वैसे इसकी सपोर्ट नीचे ही है जो मैंने बताई है। बाकी यहाँ पे 21,470 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करता रहेगा। अब जो ब्रेकआउट इसमें आएगा वो आएगा जो फ्राइडे का हाई लगा है उसके ऊपर, उसके ऊपर भी 50-60 पॉइंट ऊपर ही एक ब्रेकआउट आ सकता है, क्योंकि 21,460 ये एक अच्छा लेवल होगा, इसके ऊपर ब्रेकआउट के चांसेस रहेंगे और इम्पोर्टेंट लेवल रहेंगे 518, 600। 600 फिर से एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करता रहेगा क्योंकि यहाँ अच्छी खासी कॉल राइटिंग है। और फिर फ्रेश ब्रेकआउट 635 के ऊपर आने की उम्मीद रहेगी और 21,733 और 21,800 एक इम्पोर्टेंट लेवल आपके लिए काम कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं midcap NIFTY में। midcap NIFTY का भी चार्ट निफ्टी की तरह काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। midcapNIFTY और निफ्टी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बैंक निफ्टी और finnifty काफ़ी कमज़ोर है। तो इस तरह से मार्केट चल रही है। तो midcap Nifty chart strong और इसकी सपोर्ट्स कहाँ के हैं? पहली सपोर्ट है 10,136, यहाँ 10 एम है, स्टॉप लॉस 122, ठीक। सेकंड सपोर्ट है डबल नाइन एट फोर, जहाँ पे 20 एम है, यहाँ तो पक्का ही है कि अपना बाय करना ही है, 20 एम है तो पता ही है आपको। और 10,077 ये आपका इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा अगर यहाँ से सपोर्ट ली। ये ब्रेकडाउन किस लिए लिखा है? अगर मान लीजिए ऊपर से मार्केट आती है, टेन एम आर टूटता है, ten thousand twenty, ten thousand seventy seven टूटता है, तो ये ब्रेकडाउन का काम भी करेगा। फिर नीचे की ओर मार्केट, अ, ट्वेंटी एम आर पे सपोर्ट ले सकती है, मतलब इस तरह से ये काम करेगा। ऊपर की ओर जो फ्राइडे का लो है अभी फ़िलहाल, वैसे तो मार्केट गैप अप खुलने के चांसेस हैं, ठीक है, तो नीचे की ओर अगर मान लो गैप अप खुलती है तो ये ten thousand one seventy six, one sixty three जो कि, अ, फ्राइडे का लो है जहाँ से इसने सपोर्ट ली है, तो वो इसका सपोर्ट का काम करेगा और 160 इसका स्टॉप लॉस का काम करेगा। ये एरिया 10,176, 10,200 ये सपोर्ट है। जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे 272 जो कि हाई रहा है इसका, ठीक है, आज का, अ, जो हाई रहा है वो 272 फ्राइडे का, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। और 340 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम तो शुरू से ही कर रहा है। ये देखो 1 2 3 4, काफ़ी ज़्यादा इस पर प्रेशर रहता है 340 के आसपास। जो फ्रेश ब्रेकआउट आएगा वो 406 के ऊपर ही आएगा। तो ये थे लेवल midcap NIFTY और, अ, finnifty के इंपॉर्टेंट लेवल जहाँ पे सपोर्ट, रेजिस्टेंस और ब्रेकआउट आपको मिल सकते हैं। तो ये था कंप्लीट प्राइस एक्शन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।